जय बजरंगबली। प्रिय मित्रों, आज हम सीखेंगे बालक का नामकरण करने का संस्कार। बालक का नामकरण कैसे किया जाता है, आज हम बहुत संक्षिप्त रूप में बालक का नामकरण करने का प्रयास करेंगे। पहले बालक के नामकरण के लिए हमें जानकारी ले लेनी चाहिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। पहले तो हमें शुद्ध जन्म समय बनाना पड़ता है, बेलांतर बनाना पड़ता है, फिर पंचांग शुद्धिकरण करना पड़ता है, फिर सूर्योदय शुद्धिकरण करना पड़ता है, फिर इष्टकाल बनाना पड़ता है, इष्टकाल के बाद भयाद बनाना पड़ता है, भयाद के बाद भभोग बनाना पड़ता है। मित्रों, ये सारे वीडियो हम आप लोगों को पिछले वीडियो में बता चुके हैं। सभी वीडियो आपको हमारे देखेंगे तो आपको मिल जाएंगे। जैसे कि आज हम देखते हैं भयाद नामकरण संस्कार करने के नियम को। भयाद की घटी में से चार का भाग देते हैं, जो शेष आए उसमें साठ का गुणा करते हैं, फिर शेष में पल जोड़ देते हैं और फिर उसमें से चार का भाग दे देते हैं। अगर फिर शेष बचे तो साठ का गुणा करते हैं, चार कर देते हैं, इसमें से शेष बचे नहीं बचना चाहिए। जो भागफल आए उसमें से प्रथम चरण होता है और इसी तरह प्रथम चरण में से हम दूसरा जो है दो से गुणा करने पर द्वितीय चरण आता है। द्वितीय चरण प्रथम चरण को जोड़ देने से तीसरा चरण आ जाता है। तीसरे चरण में प्रथम चरण जोड़ देने पर चौथा चरण आ जाता है। अर्थात चरण भभोग घटी पल के नियम के अनुसार होता है। मित्रों, आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आ पा रहा है तो आप यहाँ पर लिखा हुआ दिया हुआ है, आप इसको पहले नियम को लिख लें। लिखने के बाद नियम को आप विस्तार से उसको देख सकते हैं, कहाँ पर हमारा नियम क्या कह रहा है, किसको कहाँ पर कित, कहाँ पर कितने का गुणा करना है, कहाँ पर कितने का भाग देना है, ये आप विस्तार से देख सकते हैं। जब आप नियम लिख लेंगे तो नियम लिखने के बाद आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। जब समझ में आ जाएगा तो आप अच्छी तरह से नामकरण बालक का संस्कार कर सकते हैं। जैसे कि अब आगे देखते हैं कि हम आप लोगों को बताए हैं थे कि आपको यदि हमारे पिछले वीडियो देखेंगे तो आपको विधि पूर्वक समझ में आ जाएगा कि हमने कहाँ से क्या लिया है और लेने के बाद हमने बालक का नाम संस्कार किया है। आपको हमारे नीचे दी हुई वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें आपको वीडियो के लिंक मिल जाएंगी और जब मिल जाएंगे तो आप देख सकते हैं, आपको विधिपूर्वक समझ में आने लग जाएगा।
आइए मित्रों, हम यहाँ पर देखते हैं, जैसे कि एक उदाहरण लेते हैं। उदाहरण में क्या करते हैं, जैसे कि हमने देखा था जो हमारा प्रथम चरण भभोग था तो चौंसठ पचास हमारा क्या था, भभोग था। अब हमारा नियम कहता है हमें क्या करना है, चार का भाग देना है। तो हमने चार का भाग दिया तो चार एक कम चार आया है, यहाँ पर हम लिखते हैं एक और यहाँ पर लिखते हैं चार। अब इसी में से चौबीस और चौबीस में से टोटल हमारा चार का भाग देने पर आया सोलह और यहाँ पर जीरो आ गया है। अब जीरो आने के बाद हमारा यहाँ पर पचास बचता है, क्योंकि चौंसठ और पचास में था तो हम पचास का भी भाग देते हैं, तो पचास का भाग दिए हैं तो चार एक कम चार और यहाँ पर हम पूरा भाग करने के बाद हमारा बारह आता है और यहाँ पर शेष जो बचता है शेष दो आता है, उस दो में हम साठ का गुणा करते हैं तो साठ का गुणा करने के बाद साठ दूना एक सौ बीस होता है। एक सौ बीस में हम पुनः चार का भाग देते हैं तो टोटल तीस आता है और शेष जीरो आ जाता है। इसी तरह हमारे करने के नियम के अनुसार हमें क्या प्राप्त हो जाता है, प्रथम चरण। यदि हमें प्रथम चरण प्राप्त हुआ है, इस प्रथम चरण को हम लिख लेते हैं तो हमारा सोलह बारह तीस हुआ, तो ये हमें क्या प्राप्त हुआ, प्रथम चरण। तो जब हमें प्रथम चरण प्राप्त हो जाता है तो हमारा नियम क्या कहता है, यदि इससे ज़्यादा हो तो हम दो से गुणा करते हैं। तो हमने दो से गुणा किया तो बत्तीस, चौबीस और साठ आया। अब इसमें से हमारा नियम कहता है यदि ज़्यादा भी है तो हम साठ का भाग दे देते हैं। साठ का भाग दिया है हमने तो यहाँ पर बत्तीस, पच्चीस, जीरो जीरो प्राप्त हुआ। ये हमें क्या प्राप्त हुआ, द्वितीय चरण में प्राप्त हो गया। अब द्वितीय चरण में हमारा नियम कहता था प्रथम चरण को जोड़ देने पर, तो हम 16, 12 और 30 को जोड़ते हैं तो हमें क्या प्राप्त हुआ, तीसरा चरण प्राप्त हो गया। जब हमें तीसरा चरण प्राप्त हो गया, तीसरे के बाद फिर हमारा नियम कहता है कि हम प्रथम चरण को जोड़ते हैं, तो हमारा प्रथम चरण कितना था, 16, 12 और 30 था। हम यदि प्रथम चरण को जोड़ दिए तो हमारा हुआ चौंसठ, उनचास, साठ प्राप्त हुआ। साठ ज़्यादा जाता है तो हम साठ का भाग देते हैं तो चौथा चरण हमें प्राप्त हो जाता है। जो चौथा चरण हमें प्राप्त हुआ है चौंसठ, पचास, जीरो जीरो। मित्रों, यह आपको विस्तार से बताया हूँ, उदाहरण सहित बताया हूँ आपको। मुझे विश्वास है कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ सकता है। आइए हम इसका नोट देखते हैं। नोट क्या कहता है, कुछ चौंसठ की बात आएगी, चौंसठ तो साठ से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, पर इसका नियम आप लोगों को बताता हूँ, इसका नियम क्या कहता है, क्योंकि इसके नियम के आधार पर हम नामकरण संस्कार कर रहे हैं। जैसे कि हम यहाँ पर लेते हैं प्रथम चरण चरण बताते समय हमें साठ से ज़्यादा आए तो हमें साठ का भाग दे देना चाहिए। यदि साठ से ज़्यादा आता है तो हमें साठ का भाग दे देना चाहिए। चारों चरणों में से जिस चरण के अं-, अंदर भयाद के घटी पल मिलते हों, जैसे कि आपने चारों चरण आपको मैंने बताया, प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण, चतुर्थ चरण, इन चारों चरणों में यदि भयाद के घटी पल पल से मिलते हैं तो उसी चरण के अनुसार जातक का नाम संस्कार होता है। उसी चरण में जातक का नाम आएगा और उसी चरण में जातक का नाम रखेंगे हम। जैसे प्रथम चरण में आता है तो आप जानते हैं प्रथम चरण में कौन कौन से होता है, चू चे चो ला ली लू। ये हुआ मेष राशि, मेष राशि का प्रथम चरण। और द्वितीय चरण में आते हैं तो आप देखते हैं द्वितीय चरण में जो भी है चरण, उनके प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण में जैसे कि आप आएंगे तो उनका भी नामकरण इसी तरह हर राशि के अनुसार आप रख सकते हैं। मित्रों, आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। जय श्री राधे। मित्रों, आप लोग विशेष रूप से यदि नहीं समझ में आ रहा है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं मुझे, और आप मुझसे जानकारी ले सकते हैं कि यहाँ पर मुझे समझ में नहीं आ रहा है। मित्रों, मैं आप लोगों को नियम के अनुसार बताने का भरपूर प्रयास कर रहा हूँ, क्योंकि हमेशा मैं सोचता हूँ कि नियम के अनुसार ही चलें। मैं अभी तक एक ही जन्म समय लेकर चल रहा हूँ। जिस जन्म समय को मैं लेकर चला हूँ, आपने देखा होगा हमारे पिछले वीडियो में शुद्ध जन्म समय समय बनाने का नियम में जो मैंने जन्म समय और आपका डेट ऑफ बर्थ लिया था, वही मैं लास्ट तक जन्म समय डेट ऑफ बर्थ लेकर चलूँगा और जो कि आपको लास्ट तक कुंडली बनाने के नियम में मैं आपको बताऊंगा, जिसमें से आपको ग्रह स्पष्ट भी उसी समय कल बताऊंगा और आपको दशा, अंतर्दशा ये सब निकालना, लग्न, ये सब मैं नियम के अनुसार ही निकालूंगा। एक ही जन्म समय लास्ट तक लेकर चलूँगा। तो आप लास्ट तक हमारे वीडियो को देखते रहें ताकि आपको अच्छी तरह से कुंडली बनाना आपको आ सके। मित्रों, बहुत से मित्रों का कहना था कि नामकरण संस्कार के ऊपर पे आप मुझे बताइए नियम के अनुसार, तो मैंने बताने का प्रयास किया है। मित्रों, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपका ऐसा ही मुझे प्यार मिलता रहे और मैं हमेशा आप लोगों का।